Hello everyone, welcome to my channel. मैं सुनील कुमार। हम पढ़ रहे हैं IRRIGATION ENGINEERING। ये IRRIGATION ENGINEERING का इलेवेंथ नंबर लेक्चर है और लास्ट लेक्चर हम पढ़े थे flow irrigation, types of flow irrigation. और जो लेक्चर आप लोग न देखे हों उसको देखिए, क्योंकि अब जो लेक्चर चल रहे हैं वो एक दूसरे के कनेक्टेड हैं, एक दूसरे से संबंधित हैं। तो अगर आप लास्ट लेक्चर देखे रहेंगे तो ये लेक्चर और अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। और आपको पीडीएफ चाहिए तो आप Telegram पे हमको ज्वाइन करिए, वहाँ पे आपको पीडीएफ दिया जा रहा है, इंग्लिश लैंग्वेज में भी और हिंदी लैंग्वेज में भी पीडीएफ दिया जा रहा है। ठीक, और जो पेपर्स वगैरह हैं, जो आपके सेमेस्टर पेपर होते हैं, वो कुछ सब्जेक्ट के हैं तो वो भी दिया, मतलब प्रोवाइड कर दिया गया है। तो उसके लिए आप ज्वाइन करिए और अपना एग्जाम अच्छे से करिए, एग्जाम के लिए अच्छे से तैयारी करिए। ठीक है, देखते हैं Canal, Canal में देखते हैं क्या होता है। कल ये हम लोग किए थे, क्लासिफिकेशन भी किए थे, उसका डिटेल था उसको नहीं किए थे। तो आज देखते हैं क्या है। पहले देखिए Canal क्या है। कल बताए थे Canal क्या होता है। ये एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो वाटर को किसी सोर्स से, किसी सोर्स से रिवर, डैम, इन सब जगहों से लेकर आता है, वाटर को लेकर आता है और आपको के IRRIGATION के लिए पर्पज से आप यूज करते हैं इसको। किसी एग्रीकल्चर लैंड में लेकर आता है, वहाँ पे आप इसको यूज करते हैं। इस, इस स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं, Canal कहते हैं। ठीक है, classification of canal. Classification of canal में क्या है, कल हम लोग देखे थे based on purpose, based on nature of supply, based on discharge, based on alignment. सबको हम बारी बारी से देखेंगे। तो पहले हम क्या देखेंगे, बेस्ड ऑन पर्पस, किस पर्पस, किस बेस पे हम Canal को बना रहे हैं। तो क्या क्या होता है, एक IRRIGATION पर्पस से बनाते हैं, फीडर पर्पस से बनाते हैं, नेविगेशन पर्पस से बनाते हैं, पावर पर, पावर पर्पस से बनाते हैं, पावर Canal बनाते हैं जिसे। तो हम देखते हैं कि हमारा इस सब अभी सिलेबस में क्या है, IRRIGATION Canal। हमारे सिलेबस में केवल कितना है, बेस्ड ऑन पर्पस में IRRIGATION Canal। ठीक है, तो IRRIGATION Canal को हम देखते हैं क्या है। Based on purpose IRRIGATION Canal, इसमें होता है canal which is constructed to carry water. Canal क्या होता है, ये कंस्ट्रक्ट किया जाता है, बनाया जाता है, मैनमेड होता है, जो क्या करता है, कैरी वाटर, वाटर को वाटर को कैरी करता है from the source to the agriculture land. किसी सोर्स से, किसी रिवर से, किसी डैम से, किसी एग्रीकल्चर लैंड के लिए जहाँ पे आपका क्रॉप लगा हुआ है उसको इरिगेट करने के लिए, उस पर सिंचाई करने के लिए। तो, तो land for the purpose of irrigation, किस लिए, IRRIGATION पर्पज से। इसे क्या बोलते हैं आप, IRRIGATION Canal बोलते हैं। ठीक है, Different part of IRRIGATION Canal, different part of IRRIGATION Canal and their functions. इसके डिफरेंट पार्ट होते हैं और इसके अलग-अलग कार्य होते हैं, क्या इनका यूज होता है उसके बारे में देखेंगे हम। देखिए क्या होता है, side slope, berm, free board, land width, यहाँ पे विड्थ नहीं होगा, विड्थ होगा, W I D T H, width, ठीक है, डॉवेल, स्पॉयल बैंक, बरो पिट, ठीक है, सबको हम बारी बारी से देखेंगे। चलिए हम देखते हैं साइड स्लोप। साइड होगा यहाँ पे S I D E side, ठीक है, यहाँ पे एल नहीं रहेगा, S I D E side है, ठीक है, S I D E side slope. पहले हम इसका डायग्राम देखते हैं, फिर उसके बाद समझते हैं क्या होता है ये। इसको हम अच्छे से देखेंगे बारी बारी से। पहले आप देखिए डायग्राम इसका क्या होता है। डायग्राम इसके इसमें नहीं बनाया नोट्स में, डायग्राम हम बना रहे हैं, उसको आप ध्यान से देखिए। देखिए क्या होता है, ध्यान से देखिए सभी लोग, ध्यान से देखिए सभी लोग, ठीक है। ये क्या है, एक आपका नॉर्मली स्ट्रक्चर है। हम क्या, हम Canal को समझ रहे हैं, Canal में क्या क्या पार्ट्स होते हैं, क्या क्या उसके फंक्शंस हैं, उसको देख रहे हैं। तो ध्यान दीजिए अब, देखिए ये क्या है आपका, ये इसके नीचे लैंड है, ठीक है। ये है आपका channel section, C H A double N E L, channel section, ठीक है, ये चैनल सेक्शन है, चैनल सेक्शन, ये चीज़ चैनल सेक्शन है। अब देखिए ये क्या है आपका, ये चीज़ क्या है, साइड स्लोप है। ये क्या है, ये चीज़ साइड स्लोप है, साइड स्लोप, ठीक है, ये साइड स्लोप है। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा आपका, यहाँ से हम एक स्ट्रक्चर बनाएँगे, ध्यान से देखिए अभी समझ में आ जाएगा। ये है, ऐसे रहेगा, ऐसे रहता है, ऐसे रहेगा, ठीक है, ऐसे रहेगा, ठीक है। सेम स्ट्रक्चर कॉपी इसी तरफ से ऐसे रहेगा, ये चीज़ ऐसे चीज़ रहेगा, ठीक है, इधर रहेगा। ध्यान से देखिए क्या है, ये एक आपका लाइन है, मान लीजिए एफ एस एल लाइन से बोलते हैं, फुल सप्लाई लेवल। कौन सा लाइन है ये? F S L, full supply level, ठीक है। फुल सप्लाई लेवल ये है, यहाँ से और ये इसका जो डिस्टेंस होगा इसको हम बोलते हैं small D, depth of canal, depth of channel, small D है ये डिस्टेंस, ठीक है। एक चीज़ होता है फ्री बोर्ड। फ्री बोर्ड क्या है आपका? फ्री बोर्ड देखिए क्या होता है, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस, यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो फ्री बोर्ड है। ध्यान दीजिए सभी लोग, ये डिस्टेंस क्या है? फ्री बोर्ड है। ये लगभग कितना होता है? पॉइंट फाइव होता है, point five metre. I S code के द्वारा बताया गया है, इसको, इसका डिस्टेंस जो होना चाहिए पॉइंट फाइव मीटर रखना चाहिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो ये, ये जो चीज़ है, ये चीज़ ये है berm, B E R M, berm, ठीक है। ये है आपका सर्विस लोड, या आप इसको कह सकते हैं रोडवे, रोडवे, इसको आप बोलेंगे क्या? रोडवे, इस चीज़ को बोलेंगे रोडवे, ठीक है। अब आप जो यहाँ पे मिट्टी प्रोवाइड किए हैं, यहाँ पे जो मिट्टी फिल कर रहे हैं उसको आप बोलते हैं क्या? स्पॉइल बैंक। इसको बोलते हैं आप spoil bank, S P O I L bank, spoil bank, ठीक है। इसका जो इधर स्लोप होता है 1.5 रेशियो 1 होता है। ये डिपेंड करता है किस तरह की मिट्टी है यहाँ पे। ये था Canal का अलाइनमेंट कर सकते हैं इसको, एक तरीके का स्ट्रक्चर है। इसका आप स्क्रीनशॉट ले, ले लीजिए, थोड़ा सा आइडिया लगेगा। और आपके बुक में दिया गया होगा, दिया गया होगा, उसको देखकर आप रिवीजन कर लीजिएगा। यहाँ पे होता है एक डॉवेल होता है, ये चीज़ डॉवेल है आपका। डॉवेल का क्या काम रहता है? वह Canal के पानी को, Canal के पानी को रोड पे आने से रोकता है। Canal के पानी को रोड, रोड पे आने से रोकता है, बस ऐसे समझिए डॉवेल कवर जो होता है। देखते हैं अलग-अलग इसका डिफिनेशन देखते हैं भाई। कह रहे हैं साइड स्लोप क्या होता है? कह रहे हैं साइड स्लोप, ये चीज़ यहाँ पे एल नहीं होगा, साइड स्लोप है, ठीक है, मिस्टेक हो गया यहाँ पे, मिसप्रिंट है, साइड स्लोप। इसमें देखिए side slope constructed on the both side of the canal. आप देखें तो साइड स्लोप जो, जो ऐसे चीज़ था, ये चीज़ ऐसे आया था, ऐसे ध्यान दीजिए, ऐसे था, ऐसे था, ऐसे। ये क्या है? साइड स्लोप इसमें कहाँ है? आप लोग देख रहे होंगे कहाँ है। ये, ये चीज़ साइड स्लोप है, ये चीज़ साइड स्लोप है, ठीक है। कह रहे हैं side slope constructed on both side of the canal for allowing the water to flow the between them. इसके बीच वाटर फ्लो करे इसलिए इसको हम बनाते हैं। As the canal is be constructed cutting and embankment are both. ये दोनों तरह के जो Canal होते हैं, कटिंग करके या फिर एम्बैंकमेंट करके आप बनाएंगे तो इसी तरह के स्ट्रक्चर बनाएं जिसमें वो वाटर फ्लो हो सके आपका, ठीक है। साइड स्लोप है ये। ये अलग-अलग सॉइल पे, टाइप्स ऑफ सॉइल, अलग-अलग सॉइल पे इनका रेशियो अलग-अलग होगा, ठीक है। सॉइल स्लोप ऑफ कटिंग का और स्लोप ऑफ बैंकिंग का सबका अलग-अलग होगा। आपको डिफिनीशन याद रखना है और जो भी इसके अलाइनमेंट का पार्ट का ना, नाम क्या है, नेम उनका पूरा अच्छे से याद रखिए, ये आपके एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको आप पता रहेगा तभी आप उसको लिख पाएंगे, ठीक है। बर्म क्या होता है, बर्म के बारे में देखते हैं। देखिए this is horizontal distance, ये क्या है, एक हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है which is left at ground level between the top edge of cutting and toe of bank. Ground level पे ये एक स्पेस छोड़ा जाता है। क्या होता है इसमें, when water flow in the canal at F S L full supply level, जब Canal में वाटर फुल सप्लाई लेवल पे फ्लो, फ्लो कर रहा है, फुल सप्लाई लेवल पे चल रहा है, तो क्या होगा, silt particles are, are deposited, कुछ पार्टिकल्स, कुछ सिल्ट पार्टिकल वहाँ से बह के आते हैं, डिपोजिट हो जाते हैं on the berm and make its final slope 1.5 to 1, और उसका जो स्लोप बनाते हैं वो 1.5 से 1 का स्लोप बनाते हैं। बर्म क्या है, एक ऐसा स्थान छोड़ा जाता है, एक ऐसा स्थान है जहाँ पे फुल सप्लाई लेवल जब वाटर फ्लो होता है तो कुछ सिल्ट के पार्टिकल वहाँ पे आ जाते हैं, वो बर्म है। फ्री बोर्ड क्या होता है, देखिए फ्री बोर्ड देखिए क्या है। फ्री बोर्ड के लिए अभी हम बनाए थे डायग्राम, फिर से बनाते हैं। देखिए ये आपका क्या था, ये आपका Canal है, ये आपका एफ एस एल है, एफ एस एल है, ये डिस्टेंस आपका स्मॉल डी है, ठीक है। यहाँ, यहाँ पे आपका ऐसे बना हुआ है, बर्म वगैरह लगा हुआ है, यहाँ पे डॉवेल वगैरह है यहाँ पे, ठीक है। तो ये डिस्टेंस कह रहे हैं कि यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस जो फ्री बोर्ड है एफ एस एल से लेके यहाँ तक का कितना होना चाहिए, टॉप विड्थ का इसके पॉइंट फाइव मीटर होना चाहिए, पॉइंट फाइव मीटर। इसी को बोलते हैं फ्री बोर्ड, इसी बोल रहे हैं फ्री बोर्ड, इस चीज़ को बोल रहे हैं फ्री बोर्ड, इस डिस्टेंस को।
इस डिस्टेंस को बोल रहे हैं फ्री बोर्ड, ठीक है, ध्यान दीजिए। चलिए फिर कह रहे हैं it is provided to ensure that water does not over top the bank. ये इसलिए प्रोवाइड किया जाता है कि वाटर जो आपका है वो ओवरफ्लो ना करने लगे, ठीक है, इसलिए आप कुछ स्पेस छोड़ देते हैं, कुछ डिस्टेंस छोड़ते हैं। वो कितना छोड़ते हैं, point five metre. The magnitude of free board in the channel is governed by the consideration of the channel size. ये किस पे डिपेंड करेगा, चैनल साइज पे डिपेंड करेगा, लोकेशन पे डिपेंड करेगा, रन ऑफ वाटर पे डिपेंड करेगा, और विंड पे डिपेंड करेगा, सॉइल करेक्टरिस्टिक्स पे डिपेंड करेगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ों पे डिपेंड करेगा आपका, उसके हिसाब से आप रखते हैं फ्री बोर्ड कितना होगा कितना नहीं होगा। I S code कह रहा है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड जो होता है वो कह, भारतीय मानक ब्यूरो, वो कह रहे हैं I S seven one one two nineteen seventy three, ये कह रहे हैं कि recommended the minimum free board point five metre. कितना रिकमेंड कर रहे हैं ये, पॉइंट फाइव मीटर रिकमेंड कर रहे हैं, कम से कम आप पॉइंट फाइव मीटर रखिए फ्री बोर्ड का डिस्टेंस। लैंड विड्थ में देखिए क्या है, the total land required for the construction of channel is divided into two part. जो टोटल लैंड होता है कंस्ट्रक्शन के लिए, Canal कंस्ट्रक्शन के लिए, उसको हम बोलेंगे लैंड विड्थ। ये क्या है आपका, यहाँ से लेके मान लीजिए अगर ये आपका Canal है, ये आपका Canal है, तो पूरा जो कवर कर रहे हैं आप डिस्टेंस, उसको बोलेंगे लैंड विड्थ, पूरे विड्थ डिस्टेंस को। अब कुछ इसमें परमानेंट लैंड होता है, कुछ टेम्प्रेरी लैंड होता है। तो परमानेंट लैंड होगा जो इधर का पार्ट होगा वो परमानेंट लैंड होगा, कुछ इधर का पार्ट होगा टेम्प्रेरी लैंड होते हैं, ठीक है। डॉवेल देखिए क्या है, डॉवेल अभी बताया गया ना अभी, डॉवेल क्या होता है, डॉवेल वो चीज़ है जो Canal के वाटर को रोडवे पे आने से रोकता है, Canal के वाटर को रोडवे पे आने से रोकता है, जो कैरिज वे है, सर्विस रोड है, उस पे आने से रोकता है वो। Dowel is provided on the side of a service road, बोल रहे हैं ना, डॉवेल कहाँ प्रोवाइड किया जाता है, side of a service road, between the service road and channel. Channel और सर्विस रोड के बीच में इसको प्रोवाइड करते हैं, इसलिए प्रोवाइड करते हैं कि ये चैनल के वाटर्स को सर्विस रोड पे ना आ पाए और रोडवे पे ना आ पाए, उसको रोके ये। The top of the dowel is kept above the F S L in the channel. The dowel are provided at as the a measure of safety of automobile driver driver and service road. इसलिए प्रोवाइड करते हैं कि ये सेफ्टी प्रोवाइड कर सके जो ड्राइव कर रहे हैं, जो, जो सर्विस रोड पे, रोडवे पे जो ड्राइव कर रहे हैं उनको बचा सके ये। They act as a curb, आप लोग हाईवे में पढ़े होंगे कर्व, एज ए कर्व ये एक्ट करता है, जैसे कर्व होता है वैसे ये एक्ट करता है, थोड़ा सा उठा रहेगा, थोड़ा सा हाइट पे रहेगा, the side of the roadway towards the canal, जिससे कि वाटर इधर फ्लो ना कर पाए।
चलिए कह रहे हैं स्पॉइल बैंक, ये क्या होता है? When the quantity of earth obtained from excavated excavation or cutting is deposited near the cutting in the form of bank is known as spoil bank. ये कह रहे हैं कि क्या होता है कि जब आप ऐसे बना रहे हैं आपका Canal, ये Canal है, ये Canal आया, ठीक है, जो अब, अब आपका इधर क्या है, डबल बार है, सर्विस रोड है, ऐसे ऐसे है, तो यहाँ पे जब आप स्लोप देते हैं one, one point five ratio one का, तो ये चीज़ जो है ये स्पॉइल बैंक है। ये चीज़ यहाँ पे आप क्या कर रहे हैं, यहाँ पे मट्टी की जो अर्थन है आपको उसको प्रोवाइड कर रहे हैं यहाँ पे, तो ये चीज़ हो जाता है क्या, स्पॉइल बैंक इसे बोलते हैं। लिख लीजिए यहाँ पे स्पॉइल बैंक ये है, ये चीज़ है स्पॉइल बैंक है ये, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे, बैरोपिट। बैरोपिट क्या होता है? जैसे कि मान लीजिए ये क्या है, ये एक स्ट्रक्चर है कोई, ठीक है, और एक ये स्ट्रक्चर है, ठीक है। यहाँ से आप डग कर रहे हैं, मिट्टी को हटा रहे हैं, एक्सकेवेट कर रहे हैं, इस चीज़ को बोलेंगे बैरोपिट। यहाँ पे कोई इम्बैंकमेंट बना रहे हैं, कोई स्ट्रक्चर बना रहे हैं, इसको इम्बैंकमेंट बोल दीजिए, अगर इम्बैंकमेंट बोल दीजिए, कोई स्ट्रक्चर नहीं बना रहे हैं तो इसे बोलते हैं कि इम्बैंकमेंट, और इसे बोलेंगे बैरोपिट। बैरोपिट मतलब ये होगा कि आप किसी स्थान से कोई स्ट्रक्चर बनाने के लिए किसी मिट्टी को हटा रहे हैं, एक्सकेवेट कर रहे हैं, आप वहाँ पर खुदाई कर रहे हैं, डग कर रहे हैं, उसे बोलते हैं बैरोपिट, ठीक है। आपको बस ये आपको जो डायग्राम था उसको याद रखना पड़ेगा अच्छे से, इसको फिर से एक बार देख लीजिए क्या था आपका। देखिए ये आपका चैनल सेक्शन है ये चीज़, और आपका ये साइड स्लोप है, ये चीज़ साइड स्लोप है, ठीक है। अब यहाँ पे आपका बर्म है, इधर से आपका ऐसे लगा रहेगा, ऐसे डॉवल बार लगा रहेगा, फिर यहाँ से आपका क्या है, स्पॉइल, स्पॉइल बैंक है, यहाँ पे स्पॉइल बैंक है, यहाँ पे रोडवे है, डॉवल बार लगा रहेगा जिससे वाटर आपको इधर फ्लो ना हो पाए। ये ग्राउंड लेवल है, ये ग्राउंड लेवल है, ठीक है। ये यहाँ से ये एफ एस एल लाइन है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस स्मॉल डी है, ये, ये टॉप विड्थ से इसके यहाँ तक का डिस्टेंस जो होगा वो फ्री बोर्ड होगा, फ्री बोर्ड होगा कितना होता है, point five metre free board की वैल्यू I S code कह रहा है इतना आप रखिए। तो ये था आपका Canal का alignment, cross section of canal. अगर आपको कोई दिक्कत हो रहा है, कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो आप कमेंट करके पूछिए, और पीडीएफ के लिए आप Telegram चैनल ज्वाइन करिए, डिस्क्रिप्शन हम में हम लिंक दे दे रहे हैं Telegram का, आप वहाँ पे आइए, ज्वाइन करिए और अच्छे से स्टडी करिए, ठीक है। और कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट करके बताइए, जहाँ भी ना समझ में आए पूछिए, बताया जाएगा। Okay, thanks to everyone.